आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
महिलाओं को सफ़ेद पानी आने की काफ़ी समस्या आम हो गई है। सॉरी <clears throat> महिलाओं को सफ़ेद पानी आने की समस्या काफ़ी आम हो गई है। इसे वाइट डिस्चार्ज की समस्या भी कहा जाता है। वाइट डिस्चार्ज सामान्य तौर पर महिलाओं को पीरियड्स के पहले या बाद में आता है। इसका इलाज नहीं कराया गया तो महिलाओं में CervicalCancer बन सकता है।
महिलाओं को सफ़ेद पानी आने की समस्या काफ़ी आम हो गई है। इसे वाइट डिस्चार्ज की समस्या भी कहा जाता है। वाइट डिस्चार्ज सामान्य तौर पर महिलाओं को पीरियड के पहले या बाद में होता है। इसका इलाज नहीं कराया गया तो महिलाओं में Cervical का कैंसर बन सकता है।
देखिए, सफ़ेद पानी कभी भी बहुत सारी बचपन से ही शुरू हो जाता है सफ़ेद पानी की समस्या। कुछ तो नेचुरल डिस्चार्जेस होते हैं हमारे, जो जेनिटल ट्रैक्स होते हैं उनके नेचुरल डिस्चार्जेस होते हैं और वो समय समय से कभी कभी ज़्यादा और कम होते रहते हैं। तो ऐसा नहीं है कि वो सफ़ेद पानी की समस्या है, कई बार समस्या होती भी है और कई बार लोग समझ नहीं पाते, नॉर्मल नेचुरल पानी को भी समस्या बता देते हैं वो। तो इसमें हमको डिफ्रेंशिएट करना होता है कि पानी कितना है, किस स्टेज पे आता है, लड़की का मेंसेस आ रहा है उस समय थोड़ा बढ़ जाता है तो वो नेचुरल सिक्रीशंस हार्मोन्स की वजह से बढ़ जाते हैं, या पानी में स्मेल है, कई तरह का पानी होता है, किस तरह का गाढ़ा पानी है तो वो फंगल इन्फेक्शन की वजह से हो जाता है। लोग पैंटीज़ नहीं साफ़ रखते हैं या पैड नहीं यूज़ करते, कपड़े यूज़ कर लेते हैं या कपड़े धो के यूज़ कर लेते हैं। अभी भी गाँवों में सिस्टम चला आ रहा है, तो इससे सफ़ेद पानी की समस्या हो जाती है।
वैसे तो वाइट डिस्चार्ज एक सामान्य प्रक्रिया है, लेकिन ज़्यादा मात्रा में वाइट डिस्चार्ज होना किसी रोग का संकेत हो सकता है। महिलाओं को सफ़ेद पानी की समस्या शरीर में किसी कमी के कारण हो सकती है। महिलाओं को सफ़ेद पानी की समस्या क्यों होती है, इसके कारण क्या हो सकते हैं, आइए जानते हैं।
एक सफ़ेद पानी खतरनाक जब होता है, जब सफ़ेद पानी में एक तो स्मेल आने लगती है, कभी उसमें झाग आने लगते हैं और कभी उसमें गाढ़ापन आना, दही की तरह से गाढ़ापन आने लगता है, तो पानी थोड़ा ख़तरनाक होता है। खासकर उसमें ब्लड मिक्स हो जाए, अगर एज आपकी ज़्यादा है और पानी में ब्लड मिक्स हो रहा है तो ये बहुत ख़तरनाक होता है, इसकी तुरंत जांच करानी।
दुनिया भर में महिलाओं की मौत का सबसे आम कारण CervicalCancer है। भारतीय महिलाओं में ये कैंसर आम हो रहा है। अगर आंकड़े देखें तो समय पर इलाज न होने की वजह से 15 से 44 वर्ष की आयु की महिलाओं में ये कैंसर मौत का दूसरा सबसे बड़ा कारण बन रहा है। लेकिन ये एक ऐसी कैंसर की बीमारी है जिससे बचा जा सकता है। यह सही समय पर पता चलने पर ठीक किया जा सकता है। सी न्यूज़ के लिए लक्ष्मी राज की रिपोर्ट।